मध्यप्रदेश में दो विधानसभा सीटों विजयपुर और बुधनी में उपचुनाव होने वाले हैं। इसको लेकर निर्वाचन आयोग ने तारीखों की घोषणा भी कर दी है। बता दें कि तारीखों की घोषणा के बाद दोनों विधानसभा क्षेत्र में निर्वाचन की तैयारी भी चाक चौबंद कर ली गई है। अब इसको लेकर सुरक्षा के तमाम इंतजाम भी निर्वाचन आयोग की तरफ से कर दिए गए हैं। बुधनी और विजयपुर में होने वाले विधानसभा उपचुनावों को लेकर मध्यप्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सुखवीर सिंह ने से खास बातचीत की हमारे वरिष्ठ संवाददाता प्रिंस गुप्ता ने।
मध्यप्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी सुखवीर सिंह जी हमारे साथ हैं। हम बात करते हैं, दो विधानसभा में चुनाव है और निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं अब तिथियां भी घोषित हो गई है। सर, विजयपुर और बुधनी में चुनाव है, तिथियां घोषित हो गई है, किस तरह की तैयारी है निर्वाचन?
हम लोग पहले से तैयारी कर रहे थे और जो रोल है, इलेक्टोरल रोल है और मतदान केंद्र, मतदान केंद्रों का भी हम लोगों ने भ्रमण वगैरह कर लिया है और उनको देख लिया है, वो ठीक से हैं और वहाँ पर पूरी सुविधाएं रहें, तो हम लोग पूरी तरीके से तैयार हैं।
मतदाता सूची और मतदाताओं के अवेयरनेस को लेकर अगर बात करें कि वोट प्रतिशत बढ़े और वोटिंग ज्यादा से ज्यादा हो खासतौर से, तो उस और भी क्या दिशा निर्देश जारी किए गए हैं और किस तरह की तैयारी?
भारत निर्वाचन आयोग हमेशा एक चुनाव के बाद दूसरे चुनाव में प्रयास करता है कि मतदान का प्रतिशत बढ़े, क्योंकि जो वोटर्स हैं ज़्यादा से ज़्यादा भाग लें, तो उसके लिए स्वीप एक्टिविटी होती हैं। तो हम लोग जिला, जो जिला निर्वाचन अधिकारी हैं उनके संपर्क में हैं और उनको हम लोगों ने निर्देश दिए हैं कि मतदान बढ़ाने के लिए स्वीप एक्टिविटीज को भी किया जाए।
आखिरी सवाल फोर्स को लेकर है, सुरक्षा को लेकर है। बहुत हाई प्रोफाइल सीट भी है बुधनी, श्योपुर और विजयपुर खासतौर से, तो क्या सुरक्षा के इंतजाम वहां है और फोर्स को लेकर अगर चुनाव के वक्त है तो क्या डिमांड आपकी केंद्र से है और आपके पास कितनी पर्याप्त वहां के लिए चुनाव के लिए फोर्स है?
जो हम लोगों ने एक प्रिलिमिनरी एक्सरसाइज किया है तो उसमें आ, कुछ कंपनियां हम लोगों ने मांगी हैं, केंद्रीय कंपनियां, और मांग छह छह कंपनियां की भेजी है दोनों विधानसभा के लिए। इसके अलावा क्योंकि दो जगह ही उपचुनाव हैं तो जो प्रदेश में भी जो फोर्स रहता है वो काफी रहता है। तो हम लोग बेसिकली हर एक विधानसभा में एक एक्सरसाइज करते हैं जिसमें ये आइडेंटिफाई करते हैं कि अति संवेदनशील, संवेदनशील कितने बूथ हैं। तो जब वो हमारी एक्सरसाइज अगले पाँच सात दिन में पूरी हो जाएगी तो उसके आधार पर हम ये निकाल पाएंगे कि एक्चुअली कितना फोर्स लगेगा, और तो फिर वो उतना फोर्स हम लोग पर्याप्त फोर्स लगाएंगे।
जी बिल्कुल। तो ये तो थे सुखवीर सिंह जो मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी हैं मध्यप्रदेश के। दो विधानसभाओं में चुनाव है, श्योपुर, विजयपुर और बुधनी, तो उसकी तैयारियां निर्वाचन आयोग ने पूरी कर ली गई हैं। तमाम तरह से चाक चौबंद इंतजाम है, बस अब इंतजार है तो चुनाव वोटिंग का। कैमरामैन सतीश गुप्ता के साथ मैं प्रिंस गुप्ता, TV24 Bhopal.
वहीं बलरामपुर जिले में इन दिनों शिक्षा विभाग स्कूल शिक्षा शिक्षिकाओं पर मेहरबान नजर आ रहा है। ऐसा इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि शिक्षा शिक्षिकाओं को स्कूल से समय से कोई लेना देना नहीं है। वह अपनी मर्जी से अपने अनुसार स्कूल पहुंचते हैं और उन्हें सही समय का जानकारी तो है, पर सरकारी स्कूल है चलेगा, ऐसा एक या दो दिन की बात होती तो चलता, पर कई महीनों से ये सिलसिला लगातार जारी है, जिसका असर अब बच्चों की पढ़ाई पर होता नजर आ रहा है। हालांकि अधिकारी अब जांच की बात कर रहे हैं।